नमस्कार दोस्तों, बिहार विद्यालय में ग्यारह सौ बहत्तर विद्यालय सहायक एवं ग्यारह सौ उनतीस परिचारी की भर्ती से जुड़ी अपडेट आ चुकी है। खुद बिहार के शिक्षा मंत्री ने विधान परिषद में इस भर्ती से जुड़ी जानकारी दी है। तो चलिए जानते हैं इस भर्ती से जुड़ी क्या अपडेट आई है, इस भर्ती के लिए योग्यता क्या रहने वाली है, सारी बातें जानेंगे इस वीडियो में। तो चलिए आज का अपडेट स्टार्ट करते हैं। विधान परिषद में शिक्षा मंत्री की घोषणा, ग्यारह सौ बहत्तर विद्यालय सहायकों व ग्यारह सौ उनतीस परिचारियों की शीघ्र होगी बहाली। पटना विधान परिषद के सदस्य केदार पांडे के प्रश्नों का जवाब देते हुए बिहार सरकार के शिक्षा मंत्री विजय कुमार चौधरी ने कहा कि प्रावधानों के अनुरूप संकल्प संख्या इतना दिनांक अगस्त 2020 के द्वारा विद्यालय सहायक एवं विद्यालय परिचारी के पद नियुक्ति एवं उनके सेवा शर्त का गठन किया गया है। उन्होंने कहा कि विद्यालय सहायक के ग्यारह सौ बहत्तर और विद्यालय परिचारी के ग्यारह सौ उनतीस पद सृजित किए गए हैं। उन पदों पर नियोजन की प्रक्रिया से संबंधित निर्देश विभाग द्वारा निर्गत करने के उपरांत नियुक्ति की कार्रवाई की जाएगी। उन्होंने यह भी कहा कि राजकीयकृत उच्च विद्यालय एवं प्रोजेक्ट कन्या उच्च माध्यमिक विद्यालय में लिपिक एवं आदेशपाल के स्वीकृत पद बत्तीस सौ उनचास और चौंसठ सौ चौरासी हैं। इसमें से रिक्त पदों की संख्या क्रमशः ग्यारह सौ बहत्तर एवं ग्यारह सौ उनतीस हैं। तो बिहार के शिक्षा मंत्री द्वारा यह घोषणा किया गया कि बिहार के विद्यालय में विद्यालय सहायक के ग्यारह सौ बहत्तर पोस्ट एवं परिचारी के ग्यारह सौ उनतीस पोस्टों पर भर्ती होगी। अगर विद्यालय सहायक की योग्यता की बात करें तो इसके लिए योग्यता बारहवीं पास रखी जाएगी। वहीं ग्यारह सौ उनतीस परिचारी की भर्ती की बात करें तो इसके लिए योग्यता दसवीं पास रखी जाएगी। अगर बात करें इस भर्ती के लिए आवेदन कब से लिए जाएंगे तो इस भर्ती के लिए आवेदन आपके अगले माह से लिए जा सकते हैं। अप्रैल माह से इस भर्ती के लिए आवेदन शुरू हो सकते हैं। तो देखिए, शिक्षा मंत्री द्वारा कहा गया है कि इस भर्ती के लिए बहाली प्रक्रिया शीघ्र ही शुरू की जाएगी। तो देखिए ऐसा किया जाता है या नहीं, इसके रिलेटेड जैसे ही कोई ऑफिशियल अपडेट आएगी हम आपको वीडियो के माध्यम से सूचित कर देंगे। इसके लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें। तो चलिए आज का वीडियो समाप्त करते हैं। वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद।